ब्लॉग शुरू करना चाहते हैं तो wordpress के थ्रू ही जाएं, क्योंकि आप यहां पर कुछ पैसे देकर और आप सारी चीज़ों को अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। ठीक है, काफ़ी लोगों के मन में ये सवाल होगा कि भाई हम नहीं, हमें इस चीज़ के बारे में इतनी नॉलेज नहीं है कि आखिर किस तरीके से हमें वेबसाइट बनाना है और जो पैसे हमारे डूब जाएंगे। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, यहाँ पर 30 दिन तक अगर आपको कोई भी दिक्कत आ रही है फिर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो वहाँ पर आप अपने पैसे वापस ले सकते हैं। और आपसे मैं कहूँगा कि आप wordpress के थ्रू ही आप अपनी ब्लॉग शुरू करें। ठीक है, किस तरीके से blogging आपको स्टार्ट करना है, किस तरीके से आपको ब्लॉग सेटअप करना है, सारा कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो मैं आज की इस वीडियो में आपको बिल्कुल बताने वाला हूं wordpress के थ्रू, जो कि आप wordpress के थ्रू सीखेंगे कि आखिर स्टेप बाय स्टेप आपको किस तरीके से कस्टमाइज करना है, किस तरीके से आपको आर्टिकल लिखना है, किस तरीके से, कहने का मतलब बिल्कुल अगर आपको जानकारी नहीं है तो इस वीडियो को देखने के बाद आप एक ही वीडियोस में सीख जाएंगे कि आखिर अगर इस वीडियोस को आप पूरा देख लेते हैं और आप यहां पर wordpress के थ्रू जाते हैं तो आप कहेंगे काश मुझे इस चीज़ के बारे में पहले पता होता कि इस तरीके से wordpress के थ्रू जाकर अपनी साइट बना सकते हैं और ब्लॉग लिखकर हम पैसे कमा सकते हैं। बहुत ही सिंपल तरीका है, क्योंकि जब तक अगर आप किस कोई ऐसी जगह होती है जहाँ पर अनजान जगह होती है तो वहाँ पर अगर आप नहीं जाते हैं और वहाँ पर आप जाने की सोचते हैं तो कहते हैं कि काश पता नहीं कैसा होगा। तो इसी तरीके से आपके मन में अगर एक डर है तो आप blogging शुरू कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल है, ठीक है, क्योंकि पहले मुझे भी लग रहा था कि यार फ्री वाले पर जाना चाहिए या फिर पेड वाले पर। ठीक है, पेड वाले को लेकर ही यहाँ पर सिलेक्ट किया और फ्री वाले पर मैंने 2-3 आर्टिकल लिखे थे, उसके बाद में मैंने नहीं लिखे क्योंकि फिर उस पर मुझे कुछ समझ में नहीं आया। तो इसके लिए आपको किस तरीके से वेबसाइट सेटअप करना है और किस तरीके से आपको यानी कि लॉगिन और लॉगआउट, इसी के साथ में ए टू जेड मैं आपको इस वीडियो में जानकारी देने वाला हूं। लिंक है जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने दे रखी है, उस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्टली इस पेज पर यहाँ पर आ जाएंगे। आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है एक सौ उनचास रुपये यानी कि पर मंथ आपको यहाँ पर देने होंगे। इसी के साथ में इसमें आपको बहुत सारी चीज़ें भी मिल जाती हैं और अगर आप यहाँ पर अधिक समय के लिए लिए लेंगे तो आपको ये सस्ता भी पड़ जाएगा। ठीक है, जैसे कि आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है, पहले हम प्रीमियम की बात कर लेते हैं जो कि एक सौ उनचास रुपये पर मंथ है। और यहाँ पर आपको देखने को मिली है जैसे कि 100 वेबसाइटें चला सकते हैं, जो आपकी वेबसाइट है कभी नहीं रुकेगी। 100 जी बी आपको यहाँ पर स्टोरेज मिल जाती है। इसी के साथ में अगर एक वीक तक का कोई भी डाटा है तो वो आप बैकअप कर सकते हैं। ईमेल अनलिमिटेड, एस एस एल, ठीक है, यानी कि जो आपकी वेबसाइट को यानी कि सेफ्टी देता है, यानी कि आपकी वेबसाइट जो है वो पूरी तरीके से सिक्योर रहती है। उसके बाद में आपको यहाँ पर मिल जाता है बिजनेस प्लान। ठीक है, तो बिजनेस अगर आप यहाँ पर कोई भी ई कॉमर्स वगैरह ओपन करना चाहते हैं तो आप इसे ले सकते हैं। अगर आप बिल्कुल नए हैं और आप पहली बार इस वेबसाइट को बना रहे हैं तो ठीक है, आप यहाँ पर ये एक सौ उनचास वाला ही ले लें लंबे समय के लिए, तो आपको यहाँ पर अधिक यहाँ पर प्रॉफिट प्रॉफिट होगा। और ये छः सौ निन्यानवे वाला है, ये तो है ही, तो इसकी तो बात ही अलग है, ठीक है। तो हम चलिए पहले बात तो यहाँ पर ऐड इसी पर ही सिंपली क्लिक कर देते हैं एक सौ उनचास वाले पे। अब आपको यहाँ पर कुछ पेज है वो हमारा इस तरीके से यहाँ पर लोड हो रहा है, तो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। अगर आप यहाँ पर 48 मंथ के लिए लेते हैं तो आपको यहाँ पर ये ज़्यादा महंगा नहीं पड़ेगा, छूट मिल जाती है। इसी के साथ में तीन मंथ तक का आपको यहाँ पर फ्री मिल जाता है। अगर आप एक मंथ के लिए लेते हैं तो पाँच सौ निन्यानवे रुपये आपको पे करने होंगे, ठीक है। पर इससे पहले आपको इस वेबसाइट पर यहाँ पर लॉगिन करना होगा। तो हम चलिए यहाँ पर सिंपली अपनी ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल के यहाँ पर लॉगिन हो जाते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर सिंपली लॉगिन हो जाता हूँ। और आपको एक बात को यहाँ पर और भी ध्यान रखना है, जो भी आप पासवर्ड बना रहे हैं या फिर जो भी आप मेल डाल रहे हैं तो वो आप एक कॉपी पर या फिर आप कहीं पर भी लिख कर रख लें। जैसे ही आप लॉगिन हो जाते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरीके से यहाँ पर डिटेल्स आ जाएगी, जैसे कि देख पा रहे हैं। मैंने आपको प्रोमो कोड है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर, आपको यहाँ पर अधिक यहाँ पर प्रॉफिट यानी कि छूट मिल जाएगी, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर 48 मंथ के लिए यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया है और अपनी यहाँ पर बाकी की डिटेल मैं डाल ही देता हूँ। उसके बाद में आप यहाँ पर देख पा रहे हैं जो यहाँ पर आठ हज़ार चार सौ उनतालीस रुपये देखने को मिल रहा है। तो मैं यहाँ पर मैंने आपसे कहा कि जो प्रोमो कोड है वो आपको डालना है तो आपको 10% तक का यहाँ पर ऑफ हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पर अपना प्रोमो कोड ऐड कर देता हूँ। उसके बाद में आपको भी यही प्रोमो कोड डालना है, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने प्रोमो कोड आपको दे रखा है, ठीक है। उस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे तो आपको जैसे ही आप प्रोमो कोड डाल देते हैं तो आपके सामने फिर कुछ इस तरीके से आएगा, सात हज़ार पाँच सौ जो कि पचानवे रुपये हो जाते हैं, लगभग एक हज़ार रुपये आपको यहाँ पर कम हो जाएंगे जैसे ही आप मेरा प्रोमो कोड यूज करेंगे। उसके बाद में आप यहाँ पर पेमेंट मेथड सेलेक्ट करेंगे, जैसे कि यूपीआई या फिर एटीएम कार्ड, वो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद में आपको यहाँ पर अपनी, मैंने यहाँ पर गूगल पे यानी कि यूपीआई आईडी सिलेक्ट की थी, अपना मैंने phone number और यूपीआई आईडी डालकर मैंने यहाँ पर कंटिन्यू पर सिंपली क्लिक कर देता हूँ। तो चलिए मैं यहाँ पर सिंपली क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद में आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं सात हज़ार पाँच सौ पचानवे रुपये और बयालीस पैसे ओनली, ठीक है। पर जो आपकी मोबाइल पर नोटिफिकेशन जाएगा वो जाएगा चौदह हज़ार कुछ रुपए का, ठीक है। तो इस बात को यहाँ पर टेंशन लेना नहीं है, जो आपके पैसे हैं वो सात हज़ार ही कटेंगे, सात हज़ार पाँच सौ पचानवे रुपये, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर अपना यूपीआई पिन में यहाँ पर चलिए एंटर कर देता हूँ। मेरे मोबाइल पर यहाँ पर नोटिफिकेशन आ चुका है। उसके बाद मैंने यहाँ पर अपना यूपीआई पिन एंटर कर दिया है। जैसे ही आप यूपीआई पिन एंटर कर देते हैं, जो पेमेंट आपकी सक्सेसफुल हो जाती है तो आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा। और ये कह रहा है आपको यहाँ पर सिंपली कुछ भी करना नहीं है, जिस तरीके से मैं आपको बताता जाता हूँ उसी तरीके से आपको करना है और आप बहुत ही आराम से वेबसाइट को बना लेंगे, ठीक है।
उसके बाद में आपके सामने कुछ इस तरीके से आएगा। लैंग्वेज आपको वही रहने देना है, अपनी ईमेल आईडी और इसी के साथ में पासवर्ड आपको बना लेना है, एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड, ठीक है। और ये पासवर्ड को आपको लिख भी लेना है। उसके बाद में आपके सामने कुछ थीम्स आ जाते हैं, तो आपको यहाँ पर थीम्स ये वाला सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर ये देखने को मिल रहा है जनरेट प्रेस, ठीक है। तो मैं इसी को ही सिलेक्ट कर लेता हूँ। और फ्री वाले जो थीम्स हैं उनकी लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर आप मुझे मेल भी कर सकते हैं, मैं आपको वहाँ पर भी प्रोवाइड करा दूँगा, ठीक है। तो चलिए फ़िलहाल तो हम यही सिलेक्ट कर लेते हैं अभी के लिए, ठीक है। और उसके बाद में हम नेक्स्ट पर सिंपली क्लिक कर देते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर नेक्स्ट पर सिंपली क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरीके से आएगा। तो यहाँ पर ये बोल रहा है कि कुछ यहाँ पर जो फ्लाजिमिंग है वो आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। तो आपको नो पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। ये कोई भी काम के भी नहीं है, तो हम यहाँ पर नो पर सिंपली सिलेक्ट कर लेते हैं। नेक्स्ट पर हम सिंपली क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको बोला जा रहा है कि आप इन्हें इंस्टॉल कर सकते हैं। ये किस तरीके से काम करते हैं, जैसे कि आपका एक मोबाइल है और मोबाइल के अंदर आप ऐप यूज करते हैं, उसी तरीके से ये काम करते हैं। तो आपको गूगल वाले पर आपको रहने देना है। उसके बाद में आपके सामने आ जाता है वेबसाइट नेम, जो कि डू नेम, ठीक है। तो जो भी आप पहले यहाँ पर जो भी आपने यहाँ पर सिलेक्ट किया है, जैसे कि चार मंथ पाँच मंथ, तो वो आपको यहाँ पर फ्री मिल जाता है डू नेम, ठीक है। तो फ्री वाला आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। अब इस पर मैंने पहले ही वीडियो बना दिया कि आखिर डू नेम किस तरीके से आपको सिलेक्ट करना है अपने ब्लॉग के हिसाब से। तो मैंने यहाँ पर लिख दिया है शंकर ब्लॉग डॉट कॉम, ठीक है। तो ज़्यादातर आपको कॉम या फिर इनके हिसाब से ही लेना है, ठीक है। तो मेरे सामने आ गया है, ये है अवेलेबल और ये फ्री है, ठीक है। तो मैं चलिए इसे यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ और इसी तरीके से आप सर्च भी कर सकते हैं। तो चलिए मैंने यहाँ पर क्लिक कर लिया है और नेक्स्ट पर सिंपली मैं क्लिक कर देता हूँ। जो ड्यू नेम है वो यहाँ पर आ चुका है। अपनी कंट्री सिलेक्ट करेंगे, पर्सनल यानी कि आप खुद के लिए बना रहे हैं तो आप पर्सनल सिलेक्ट करेंगे। अगर आपकी कोई company है तो company यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे या फिर कोई ऑथर है, ठीक है। इतना करने के बाद आप सामने कुछ इस तरीके से आ जाता है, जैसे कि डू नेम, क्योंकि अगर आप डू नेम यहाँ पर परचेज कर रहे हैं तो कहने का मतलब आपको यहाँ पर सारी डिटेल्स देनी होगी, तो वो डिटेल आप यहाँ पर एंटर कर देंगे, जैसे कि अपना first name, last name, email ID और थोड़ी सी डिटेल है वो आपको यहाँ पर एंटर कर देना है। उसके बाद में फिक्स पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके सामने यहाँ पर कुछ लोडिंग होगा कुछ इस तरीके से, ठीक है। उसके बाद में अपनी जो वेबसाइट है उस वेबसाइट के आपको सर्वर सेलेक्ट करना है कि आखिर अपनी वेबसाइट किस देश में चलाना चाहते हैं। अगर आप हिंदी में ब्लॉग बनाते हैं तो आप यहाँ पर इंडिया ही सिलेक्ट कर लें, क्योंकि इंडिया में ही हिंदी बोली जाती है, ठीक है। और भी कई सारे देश हैं जैसे कि नेपाल, पाकिस्तान, तो इनमें भी बोली जाती है। तो आप फ़िलहाल तो इंडिया ही यहाँ पर सिलेक्ट कर लें। तो मैंने यहाँ पर इंडिया सेलेक्ट कर लिया है। यहाँ पर देखने को मिल जाता है इंस्टॉल wordpress, यानी कि जो wordpress है उससे आपकी जो होस्टिंग है वो यहाँ पर कनेक्ट हो रही है और ये wordpress में यहाँ पर ये ओपन हो जाएगी। तो चलिए हम कुछ सेकंड यहाँ पर वेट कर लेते हैं।
तो आपको यहाँ पर समय लग सकता है क्योंकि जो आपका वर्डप्रेस है और होस्टिंग है दोनों कनेक्ट हो रही हैं। तो हम यहाँ पर अभी थोड़ा वेट कर लेते हैं, यानी कि पचानवे छियानवे और हमारे यहाँ पर हो चुका है नब्बे इक्यानवे बानवे सौ परसेंट हमारा यहाँ पर हो चुका है, ठीक है। जैसे कि वर्डप्रेस एडमी, अगर आपका इंटरनेट सही है तो जल्दी भी हो जाएगा। और जो हमारी वेबसाइट है वो समझो यहाँ पर बन चुकी है। अब बस हमें इसे कस्टमाइज करना है, ठीक है। तो चलिए आपसे ये पूछ रहा है कि अगर आप यहाँ पर रेटिंग देना चाहें तो दे सकते हैं, मैंने इसे कट कर दिया है। उसके बाद में जो आपकी वेबसाइट का नेम है, यानी कि जो भी आपने डू नेम लिया था वो आपके सामने यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। और मैंने इसे रिफ़्रेश कर दिया है। रिफ़्रेश करने के बाद में आपको सेटिंग्स पे जाना है, परमा लिंक सेटिंग्स पे जाना है। तो चलिए मैंने इस पर सिंपली क्लिक कर दिया है। आपको यहाँ पर कुछ नेम देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो जैसे कि हम यहाँ पर डे एंड नेम, तो ये भी हम यहाँ पर सेट करेंगे। सबसे पहले जाएंगे पोस्ट नेम पे, ठीक है। तो पोस्ट नेम आप जो भी रखना चाहते हैं, जैसे कि मैंने मोबाइल से blogging ये रख दिया है। उसके बाद में यहाँ पर हमने टाइम को हमें यहाँ पर सिलेक्ट करना है, ठीक है। जैसे कि लंदन का समय है वो अलग रहता है और इंडिया का अलग रहता है, तो ठीक है। तो आप सबसे पहले यहाँ पर डेट वगैरह सेलेक्ट करेंगे, किस तरीके से रखना चाहते हैं। कस्टमाइज, अगर आपका जो समय है वो यहाँ पर आ रहा है तो आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद में आपको यहाँ पर कस्टमाइज का भी ऑप्शन मिल गया, यानी कि खुद से भी कस्टमाइज कर सकते हैं। तो चलिए हम इसी पर सिंपली क्लिक कर देते हैं और जो समय है मैं यहाँ पर सेट कर देता हूँ।
मैंने पाँच बारह यहाँ सेट कर दिए हैं, जैसे कि लंदन तो यहाँ पर मैं कर देता हूँ इंडिया, या फिर आप यहाँ पर कोलकाता भी कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि जो समय है वो एक ही होता है कोलकाता का और इंडिया का, ठीक है, पूरी। तो मैं यहाँ पर कोलकाता यहाँ सेलेक्ट कर देता हूँ। उसके बाद में आपको यहाँ पर थोड़ा बैक आना है और मैं यहाँ पर सब कुछ सही है तो चलिए यहाँ डे भी सेलेक्ट कर सकते हैं, पर मैं यहाँ पर सेव चेंजेस इस पर मैं सिंपली क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद में आप यहाँ पर सब कुछ देख सकते हैं। उसके बाद में आपको यहाँ पर क्या करना है, अब उसके बाद में हम क्या करें, तो पहले हम यहाँ पर कैटेगरी बनाएंगे बाद में, ठीक है। तो हम पहले इस पर सिंपली क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर मिल जाएगा सेट किट, ठीक है। उसके बाद में आपको यहाँ पर सिंपली क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ऐड new प्लाज्मा, ठीक है, तो इस पर हम सिंपली क्लिक करेंगे। अब इसका मतलब ये होता है कि आखिर आप अपने मोबाइल में कौन-कौन से ऐप यूज करना चाहते हैं, तो वही हम वेबसाइट में यहाँ पर हम यहाँ पर ऐड करेंगे प्लाजिंग के लिए, ठीक है। तो हम यहाँ पर रैंक मेथड इसे सेलेक्ट कर लेते हैं, क्योंकि अगर हम कोई पोस्ट लिखेंगे तो हम बिल्कुल नए हैं तो इसके बारे में पता नहीं है, तो ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा मदद करेगा। तो मैं इसे इंस्टॉल कर लेता हूँ। इंस्टॉल करने के बाद आपको इन्हें एक्टिव भी कर लेना है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले तो हम इन्हें इंस्टॉल कर लेते हैं जौन जौन से कि हमें ज़रूरत है। तो ये अभी इंस्टॉल हो रहा है और इंस्टॉल हो चुका है। उसके बाद में आपको यहाँ पर लिखना है, जैसे कि मैं यहाँ पर लिख देता हूँ वेब स्टोरी, ठीक है, यानी कि वेब स्टोरी जो आप गूगल में जाते हैं जो वीडियो देखने को मिलती हैं शॉर्ट टाइप की, ये वो है, ठीक है। तो इसे भी हम इन्हें इंस्टॉल कर लेते हैं और इसी के द्वारा ही हम बनाएंगे, ठीक है। इसकी रेटिंग भी काफ़ी अच्छी दी गई है। तो चलिए हम इन्हें यहाँ पे ये भी एक्टिव करना है और ऊपर वाला भी एक्टिव करना है, ठीक है। अगर आपने यहाँ पर ज़्यादा इंस्टॉल करना चाहें तो अपने हिसाब से यहाँ पर इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है। तो फ़िलहाल तो अभी इतना ही रहने देते हैं। उसके बाद में मैं इसे बैक करूँगा और उसके बाद में हम इन्हें एक्टिव करेंगे, ठीक है, ताकि जो हमारी वेबसाइट में है वो ऐड हो जाएं और इनसे हम वेब स्टोरी और इसी के साथ में आर्टिकल वगैरह सब कुछ लिख पाएँ, ठीक है। तो मैं यहाँ से सिंपली इसे बैक करता हूँ।
इसी के साथ मैं आपको एक बात और भी बता दूं, जैसे कि अगर आप यहाँ पर जो वेब स्टोरी या कोई दूसरी कर रहे हैं तो दूसरी मत करना, सेम इसी तरीके से करना, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पर सिंपली इसे एक्टिव यहाँ से कर सकते हैं या फिर आप इसे बैक करके भी कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मैंने इसे बैक कर दिया है। बैक करने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पर नीचे में देखने को मिल जाएंगे जोन जोन से भी डीएक्टिवेट होंगे और उन्हें एक्टिव करने के लिए आपको यहाँ पर नीचे देखने को मिल जाएगा, जैसे कि रैंक जो कि मेथड एस आई जो है एस ई ओ, ठीक है। तो इसे आपको यहाँ पर एक्टिव करना है। तो चलिए मैं इसे एक्टिव कर लेता हूँ। यहाँ पर एक्टिव करने के बाद connect to connect your account, ठीक है, इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं इस पर सिंपली क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद में आपके सामने मेल आ जाएगी, तो उसी मेल से आप यहाँ पर इसमें लॉगिन कर लेंगे। तो चलिए मैं इसमें सिंपली लॉगिन कर लेता हूँ। उसके बाद में कंटिन्यू पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। तो मैं चलिए यहाँ पर सिंपली कंटिन्यू पर सिंपली क्लिक कर देता हूँ और यहाँ आ रहा है रैंक मेथड एस ई ओ, ठीक है। तो फिलहाल तो मैं इसे कंटिन्यू पर सिंपली क्लिक कर देता हूँ। कंटिन्यू पर हमने सिंपली क्लिक कर दिया है। यहाँ पर आ जाता है ओके एक्टिव नाउ, ठीक है। इस पर चलिए हम यहाँ क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद में एडवांस पर ही रहने देना है और आपको यहाँ पर नीचे की तरफ स्क्रॉल कर लेना है स्टार्ट, ठीक है। इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं इस पर सिंपली क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद में आपका यहाँ पर पर्सनल ब्लॉग है और आपका जो डू नेम है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। इससे आपकी जो वेबसाइट का नेम है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। इसी के साथ में आपको यहाँ पर आ जाता है अल्टरनेट नेम, आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं डालना है, ठीक है। आप यहाँ पर लोगो वगैरह भी अपनी वेबसाइट का या फिर अपने ब्लॉग का यहाँ पर सेट कर सकते हैं। तो इसके बारे में आपको बाद में बताऊंगा क्योंकि इसके लिए अलग से लोगो बनाना होगा, ठीक है। तो इसके बारे में आपको अलग से बाद में वीडियो दे दूंगा, ठीक है। तो चलिए फ़िलहाल हम यहाँ पर जैसे कि देख सकते हैं सेव एंड कंटिन्यू, इस पर हम सिंपली क्लिक कर देते हैं। तो चलिए हमने सिंपली क्लिक कर दिया है और आपको यहाँ पर मिल जाता है कनेक्ट गूगल सर्विस, ठीक है। तो इसे आपको कनेक्ट कर लेना है क्योंकि ये गूगल की सर्विस है। आपको यहाँ पर डरने की कोई बात नहीं है क्योंकि काफ़ी लोगों के मन में हो कि किसी भी तरीके से हमारी ईमेल वगैरह हैक ना हो जाए, तो ऐसा कुछ भी नहीं होगा, ठीक है। तो हमने यहाँ पर सेव पर सिंपली चलिए क्लिक कर देते हैं।
सेव एंड कंटिन्यू, इस पर हम सिंपली क्लिक कर देंगे। पहले यहाँ पर कुछ पढ़ लेते हैं, जैसे कि यहाँ पर मिल जाता है, अच्छा हाँ सही है, ठीक है। तो हम चलिए यहाँ पर सिंपली क्लिक कर देते हैं। उसके बाद में हमारे सामने आ जाएगा ये ऑप्शन, तो हम यहाँ स्टोरीज, ठीक है, इससे हम सिंपली क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद में हम यहाँ पर सेव एंड कंटिन्यू पर सिंपली क्लिक करेंगे। तो चलिए मैं यहाँ पर सिंपली क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद में आपके सामने आ जाता है एस ई ओ, ठीक है। तो इसे आपको यहाँ पर आप चाहें तो इसे ऑन भी कर सकते हैं, जैसे कि एक्स्ट्रा जो लिंक होती हैं वो, ठीक है, आप यहाँ पर ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं। अब ये लिंक कौन सी होती हैं वो मैं आपको बाद में बताऊंगा, आपको यहाँ पर सेव कर देना है, ठीक है। आपके सामने फिर कुछ इस तरीके से आ जाएगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं सेटअप एडवांस ऑप्शन, ठीक है, यहाँ पर सेव एंड कंटिन्यू, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। इतना करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा सेव एंड कंटिन्यू, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। तो चलिए इस पर हम सिंपली क्लिक कर देते हैं। यहाँ पर ये बताया गया है जैसे कि जो आपका स्पीड के द्वारा बताया गया है, यानी कि जो रैंक वगैरह होती है उसी के लिए यहाँ पर ये सारी चीज़ें की परमिशंस मांगता है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर कुछ भी करना नहीं है, सेव एंड कंटिन्यू पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है और आपके सामने फिर कुछ इस तरीके से यहाँ पर ये सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। और अगर आप इसे बाय करना चाहें तो बाय भी कर सकते हैं। और ये जैसे कि ट्यूब बड़ी होती है तो उसी की तरह ही ये काम करता है आपकी वेबसाइट में, ठीक है, यानी कि सारी चीज़ों को बताता है। तो चलिए फ़िलहाल तो हम इसे ऐसे ही रहने देते हैं, क्योंकि कुछ चीज़ें हमें इसमें फ्री मिल जाएंगी और उसके ज़रिए हम ब्लॉग को अच्छी तरीके से लिख पाएंगे और सेट कर पाएंगे, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ से क्या करूँगा, आप डैशबोर्ड पे जाएंगे और उसके बाद में जो डैशबोर्ड है हमारा कुछ इस तरीके से यहाँ पर रेडी हो चुका है। रेडी होने के बाद अगर आप यहाँ पर साइट को देखना चाहें तो साइट को भी देख सकते हैं। तो फ़िलहाल तो अभी चलिए हम साइट को यहाँ पर नहीं देखेंगे। उसके बाद में स्टोरेज का डैशबोर्ड आ चुका है और हम यहाँ पर होस्टिंग पे जाएंगे और हमें यहाँ पर यानी कि अपनी वेबसाइट के लिए ये देखना है कि जो एस एस एल है, जो एस एस एल है वो एक्टिव हुआ है कि नहीं हुआ है। तो वो देख सकते हैं हमारा एक्टिव हो चुका है। कहने का मतलब हमारी वेबसाइट बन के रेडी हो चुकी है, पूरी तरीके से सिक्योर है। आप यहाँ से अनइंस्टॉल भी कर सकते हैं, ठीक है, अगर आप चाह रहे हैं तो आप इसे अनइंस्टॉल भी कर सकते हैं। तो चलिए फ़िलहाल तो हमारा ये सेफ़ है, जो हम देख सकते हैं वेबसाइट इज़ सेफ़, ठीक है, यानी कि जो हमारी वेबसाइट है वो यहाँ पर बन चुकी है और बिल्कुल पूरी तरीके से सेफ़ है। उसके बाद में आपको यहाँ पर बैक आना है और आपको अभी बहुत सारे काम करना है, जैसे कि आपको यहाँ पर अपनी कैटेगरी यहाँ पर बनाना है। कैटेगरी क्या होती है, मेनू किस तरीके से बनाना है, पॉलिसी किस तरीके से बनाना है। तो हमने यहाँ पर पोस्ट पर सिंपली क्लिक किया और उसके बाद में यहाँ पर इन पर सिंपली क्लिक करेंगे और इसे डिलीट कर देंगे, ठीक है। डिलीट करने के बाद में कैटेगरी, अब कैटेगरी किस तरीके से बनाना है, जैसे कि टेक्नोलॉजी है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर ये कैटेगरी बनाना होता है। जैसे कि किसी भी वेबसाइट पे आप जाते हैं तो ऊपर या साइड में आपको देखने को मिलती हैं, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम इसी को ही यहाँ पर वेबसाइट पर सेट करते हैं। तो यहाँ पर हम सिंपली क्या करेंगे और कौन-कौन सी बनाना है वो आप अपने हिसाब से यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर आपको अभी कोई भी देखने को नहीं मिल रही है, ठीक है। तो यहाँ पर अभी हम बैक करेंगे और उसके बाद में कैटेगरी पर हम सिंपली क्लिक करेंगे और आपको यहाँ पर लिख देना है जैसे कि blogging, मैं एक blogging से रिलेटेड बनाऊंगा और उसके बाद में यहाँ पर भी आपको blogging ही टाइप कर देना है, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में आप जिस तरीके की blogging करना चाहते हैं उसके बारे में बता सकते हैं। इसके बारे में मुझे लगता है बताने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल यूट्यूब की ही तरह है। तो मैं यहाँ पर सिंपली ऐसे ही रहने देता हूँ, मैं बाद में इसे एडिट कर दूँगा, ठीक है। उसके बाद में जैसे कि हमारी blogging यहाँ पर आ चुकी है, ये देख सकते हैं, यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं। इसी प्रकार आप यहाँ पर जितनी चाहें बना सकते हैं कैटेगरी, ठीक है। तो चलिए जैसे कि टेक्नोलॉजी बनाए बना ली और मैं इसे ऐड कर देता हूँ। तो चलिए मैं यहाँ पर ऐड कर देता हूँ इसे, ठीक है। उसके बाद में हम यहाँ ऐड कर देते हैं, ये ऐड क्यों नहीं हुई, तो हाँ इसमें ये है। तो चलिए मैं दोबारा क्लिक करता हूँ, हाँ ये ऐड हो चुकी है, देख सकते हैं। तो हमारी दो बन गई हैं। इसी प्रकार से मैं बिजनेस और भी कई सारी बना लेता हूँ और इसी तरीके से आपको भी बना लेना है, ठीक है। वीडियो फास्ट है तो आप इसे रोक दीजिएगा और आप इसे बना लीजिएगा कैटेगरी, उसके बाद में कर सकते हैं। जैसे कि देख सकते हैं मैंने यहाँ पर कितनी ज़्यादा कैटेगरी बना ली है, ठीक है। अब यहाँ पर हम यहाँ से सिंपली बैक करेंगे और पहले हम देख लेते हैं कि हमारी वेबसाइट पर हैं वो दिख रही हैं, ये कैटेगरी नहीं दिख रही हैं, ठीक है। तो हम जाएंगे इस पर और हमारी वेबसाइट पर अभी नहीं दिख रही हैं, ठीक है। तो जैसे कि देख पा रहे हैं बिल्कुल सादा सिंपल देखने को मिल रही है, जैसे कि विजिट साइट, ठीक है। इस पर हम सिंपली क्लिक करते हैं तो जो हमारा डू नेम वगैरह है और यहाँ पर मीनू नहीं देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर मेनू बनाएंगे और उसके बाद में उन कैटेगरी को उसके अंदर ऐड करेंगे, ठीक है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, मेनू पर जाएंगे और मैं चलिए इस पर सिंपली क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर मिल जाएगा ये प्राइमरी मेनू, ठीक है। तो चलिए इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। तो मैं इस पर सिंपली क्लिक कर देता हूँ और आपको यहाँ पर अभी आपको यहाँ पर नहीं करना है पोस्ट, ठीक है। तो आपको यहाँ पर मीनू नेम दे देंगे। तो मीनू का मतलब होता है कि मीनू, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ मीनू।
यानी कि जो थ्री लाइन वाला आता है वो उससे बोल रहे हैं और वही चीज़ हम यहाँ पर सेटअप कर रहे हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर सिंपली क्लिक करूँगा कैटेगरी पर, ठीक है। तो हमें कैटेगरी को ऐड करना है तो हम इस पर व्यू ऑल पर सिंपली क्लिक करेंगे। जितनी भी कैटेगरी होंगी वो आपकी आ जाएंगी, एक एक करके भी आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। और आप यहाँ पर एक साथ में सारी चीज़ों को सिलेक्ट करना चाहें तो आप एक साथ में सारी चीज़ों को भी यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि सिलेक्ट ऑल का नीचे ऑप्शन दिया गया है तो मैं यहाँ पर फ़िलहाल एक एक करके ही सिलेक्ट कर देता हूँ, ठीक है। इन्हें बाद में भी आप अपने हिसाब से एडिट कर सकते हैं, क्योंकि wordpress के थ्रू आने का यही फ़ायदा है। blogging में आप इसे ऐड नहीं कर सकते थे, खुद से कस्टमाइज नहीं कर सकते थे इन सारी चीज़ों को, ठीक है। तो मैं यहाँ पर सेव मेनू पर सिंपली क्लिक कर देता हूँ और उसके बाद में हम देखते हैं अपनी साइट पर जाकर विजिट साइट, इस पर हम सिंपली क्लिक करेंगे। मेनू आप यहाँ पर देख सकते हैं, सारी कैटेगरी यहाँ पर आ चुकी हैं अच्छी तरीके से, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो फिलहाल तो मैंने एक यहाँ पर तीन HINDI कर दी है, चार इंग्लिश में कर दी है, तो मैं यहाँ पर ये बाद में कर दूँगा। अब आपको जाना है new टाइप में ओपन कर लेना है और आपको प्राइवेसी यहाँ पर डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर अपना नेम और वेबसाइट नेम और इसी के साथ में अपनी वेबसाइट का यूआरएल दे देंगे, ठीक है। यूआरएल वही है जो आपने अपने do name लिया था, उसके आगे सिर्फ आपको देखने को मिल जाएगा डॉट कॉम, ठीक है। तो वही सारी चीज़ें हैं। उसके बाद में आपको ईमेल आईडी और जनरेट पॉलिसी, इस पर आप सिंपली क्लिक करके अपनी वेबसाइट की यहाँ पर पॉलिसी तैयार कर लेंगे, ठीक है। जैसे कि मैंने यहाँ पर पॉलिसी है वो तैयार हो चुकी है हमारी एक मिनट में, और लिखने में तो काफ़ी ज़्यादा समय लगता है, ठीक है। मैं इसे सिंपली कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद हम यहाँ पर अपनी वेबसाइट पर आएंगे और हम यहाँ पर डैशबोर्ड पे जाएंगे। उसके बाद में यहाँ पर पेजेस पे जाएंगे, ऑल पेजेस पे ऐड new पेज, इस पर हम सिंपली क्लिक करेंगे क्योंकि हमें सबसे पहले एक पेज बनाना होगा। अब यहाँ पर अपना एक टाइटल दे देंगे, जैसे कि मैं यहाँ पर दे देता हूँ प्राइवेसी एंड पॉलिसी, ठीक है, या फिर प्राइवेसी एंड पॉलिसी लिख दीजिए। तो मैं यहाँ पर प्राइवेसी एंड पॉलिसी लिख देता हूँ, पॉलिसी, ठीक है। इस तरीके से हमने यहाँ पर लिख दिए हैं। उसके बाद में यहाँ पर हम टाइप पर सिंपली क्लिक करेंगे और वो हम यहाँ पर पेस्ट कर देंगे, ठीक है। या फिर आप यहाँ पर प्लस के आइकन पर जाएंगे और यहाँ पर सर्च बार में लिखेंगे एच टी एम, इस तरीके से लिखेंगे। कस्टम यूआरएल पे जाएंगे तो ये कोड के माध्यम से लिख जाएगा, और हालांकि हमें कोड के ही माध्यम से लिखना चाहिए तो हमने यहाँ पर एक कोड के माध्यम से लिख दी है और इसे हम पब्लिश कर देंगे। तो इस तरीके से आपको करना है, ठीक है। उसके बाद में हम यहाँ पर क्या करेंगे, तो हम एक बार यहाँ पर देख सकते हैं, यानी कि प्रीव्यू भी कर सकते हैं, यानी कि ठीक है। तो हम विजिट पेज पे जाएंगे या फिर आपको यहाँ से कट कर देना है, ठीक है। तो हम सबसे पहले देख सकते हैं जो प्राइवेसी पॉलिसी है वो हमारी यहाँ पर बनकर रेडी हो चुकी है और आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ठीक है। तो जो प्राइवेसी पॉलिसी है वो हमारी बनकर रेडी हो चुकी है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर चेक भी कर सकते हैं या फिर आप यहाँ से कट कर दीजिएगा डायरेक्ट, क्योंकि अब इसकी हमें ज़रूरत नहीं है। क्योंकि इससे यह है अगर आपकी वेबसाइट पर कोई आ रहा है, वो चीज़ों को देख रहा है, तो आप उसकी कौन-कौन सी परमिशंस ले रहे हैं, ठीक है। इस ये पॉलिसी में यही सारी चीज़ें लिखी हुई होती हैं। उसके बाद में हम बैक करेंगे, डैशबोर्ड पे जाएंगे। तो चलिए मैं यहाँ पर डैशबोर्ड पे सिंपली क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद में जो हमारी वेबसाइट है वो कुछ इस तरीके से यहाँ पर देखने को मिल रही है अभी। उसके बाद में आप यहाँ पर जाएंगे सेट किड्स, ठीक है, इसे आपको सेटअप करना होगा, ठीक है। तो हम इन्हें यहाँ पर टिक कर लेंगे, साइन पर सिंपली क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरीके से आएगा। अपनी मेल यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे और आपको यहाँ पर मिल जाएगा कंटिन्यू, इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको टिक करने के लिए बोला जा रहा है, ठीक है। तो आपको अगर भाई इसे यूज करना है तो आपको टिक करना ही होगा, इनकी टर्म कंडीशन माननी होगी और आपको कंटिन्यू पर सिंपली क्लिक कर देना है। तो इसे हमें यूज करना ही है। उसके बाद में आ जाता है वेरीफाई करना, तो आपको वेरीफाई करना होगा ओनरशिप के लिए, ठीक है। तो अलाउ कर देना है। आपके सामने इस तरीके से आ जाता है तो हम अलाउ कर देते हैं। अलाउ करने के बाद में फिर आपको सेटअप पर सिंपली आपको क्लिक कर देना है। तो मैं चलिए सिंपली क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद में नेक्स्ट पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पर आप सिंपली क्लिक कर देते हैं। फिर आपके सामने आ जाता है एनालिटिक्स, ठीक है। तो आपको यहाँ पर क्रेडिट अकाउंट, इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। अपनी मेल से यहाँ पर फिर से आपको यहाँ पर लॉगिन कर लेना है, ठीक है। अगर आप मोबाइल से करते तो आपको यहाँ पर दिक्कत खड़ी हो सकती थी, ठीक है। उसके बाद में आपको कंटिन्यू पर सिंपली क्लिक कर देना है। अगर आप इस video को देख रहे हैं अभी तो आपको अपने किसी फ्रेंड का या फिर किसी का भी आपको लैपटॉप ले लेना है और एक आध एक दो घंटे के लिए, फिर उसके बाद में आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो फ़िलहाल तो हमने यहाँ पर कर लिया है और उसके बाद में आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके से यहाँ पर लोड होगा। हम यहाँ पर वेट कर लेंगे थोड़ा सा।
जो आपकी टर्म कंडीशंस हैं वो कुछ आप देख सकते हैं, कुछ इस तरीके से हैं। आप यहाँ पर रीड करना चाहें तो रीड भी कर सकते हैं। उसके बाद में आपको टिक कर देना है। यहाँ पर स्टेट आपका यानी कि अपनी कंट्री यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो अगर आप इंडिया के लिए हैं या फिर इंडिया के लिए वेबसाइट बना रहे हैं तो आप यहाँ पर अपनी इंडिया ही सिलेक्ट करें, क्योंकि जो पॉलिसी और टर्म कंडीशंस एग्रीमेंट है वो इंडिया के लिए ही होना चाहिए, ठीक है। तो हम यहाँ पर इंडिया सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद में आप इन्हें रीड करना चाहें तो कर सकते हैं, वरना इसमें रीड करने की कोई ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल सही है। उसके बाद में आपको यहाँ पर टिक कर देना है। नीचे की तरफ आप स्क्रॉल करते जाइएगा और आपको यहाँ पर भी आपको टिक कर देना है, जैसे कि I accept, ठीक है। इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। मैं यहाँ से डायरेक्ट इस पेज को यहाँ पर नीचे की तरफ जाता हूँ और I accept पर हम सिंपली क्लिक कर देते हैं। उसके बाद में सक्सेस हो चुका है और उसके बाद में गो टू माई डैशबोर्ड, ठीक है, इस पर हम सिंपली क्लिक कर देते हैं। अब जो हमारा एनालिटिक्स है वो भी यहाँ पर बन चुका है। उसके बाद में आपको यहाँ से गो इट, इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आ जाता है सर्च कंसोल, ठीक है, इसे हम यहाँ पर सेट करेंगे अपनी वेबसाइट के अंदर। ये क्या होता है, एक यूआरएल होता है जो आपकी वेबसाइट का होता है, ठीक है। तो मैंने इसे सर्च कर लिया है new टाइप में सिंपली क्लिक करके, और आप यहाँ पर देख पा रहे हैं गूगल सर्च कंसोल टूल्स, ठीक है। तो इसे आपको एक्टिव करना है अपनी वेबसाइट के अंदर। तो चलिए मैं इस पर सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ और इसे आपको अपनी जो आपकी वेबसाइट है उसका यूआरएल बन जाता है, ठीक है। तो वो आपको यहाँ पर सेट करना है। उसके बाद में आप इसे यहाँ पर पढ़ भी सकते हैं और इसमें सारा कुछ आपको देखने को भी मिल जाता है, ठीक है। तो फिलहाल तो हम इसे स्टार्ट नाउ पर सिंपली क्लिक करते हैं और यहाँ पर देख सकते हैं वेलकम टू सर्च कंसोल, ठीक है। इस पर हम सिंपली क्लिक करते हैं। यहाँ पर सेट मैप पर सिंपली क्लिक करेंगे और इसका एक यूआरएल है वो आपको यहाँ पर एंटर करना है, रैंक मेथड पे जाना है, ठीक है। इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है और उसके बाद में आपको जाना है यहाँ पर इस पर, ठीक है। अब ये क्या होगा, जो आपकी अभी तक तो आपका जो यूआरएल है वो ये होगा, ठीक है, वरना ये जुड़ के आने लगेगा। तो आपको यहाँ पर किस तरीके से इसे हटाना है, जैसे कि जो आपका यूआरएल है वो तो आपने ले ही रखा है, वो आपको यहाँ पर हटा देना है, ठीक है। और उसके बाद में जैसे कि मैं यहाँ पर इसे पेस्ट करूँगा, पूरे को पूरे को पेस्ट कर दिया। अब जितना हमने ले रखा है इसे हम यहाँ से हटा देंगे, जैसे कि इस तरीके से। उसके बाद में हम सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के बाद में अब ये हमारा सेट मैप बन के तैयार हो रहा है, यानी कि यूआरएल, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं सक्सेस आ चुका है। यहाँ से हम डिसमिस करेंगे और हमारा एक्टिव हो यहाँ पर हो चुका है, ठीक है। तो हम यहाँ से बैक करेंगे, डैशबोर्ड पे जाएंगे। उसके बाद में अब हमें क्या करना है, यहाँ पर अपने यानी कि जो लोगो वगैरह है हम उसे बाद में सेट करेंगे। इस पर मैं आपको अलग से वीडियो बना दूंगा या फिर आप यूट्यूब पर भी वीडियो देख सकते हैं, इसकी मिल जाएंगी आपको वीडियो, ठीक है। तो फ़िलहाल अब इसमें हम पोस्ट किस तरीके से लिखेंगे वो सीखेंगे और उसके बाद में पैसा हम किस तरीके से कमाएंगे साइट से वो भी सीखेंगे। तो हम यहाँ पर सिंपली क्या करेंगे, पोस्ट लिखेंगे। तो यहाँ पर हम पोस्ट पर सिंपली क्लिक करेंगे और आपको यहाँ पर टाइटल लिख देना है। इसके लिए आपको बहुत सारी मेहनत करनी होती है कि आपको पहले से पता होना चाहिए कि आप इसे गूगल पर भी सर्च कर सकते हैं कि आखिर हमें किस चीज़ से रिलेटेड यहाँ पर पोस्ट लिखना है, टाइटल लिखना है। इस पर रिलेटेड आपको बहुत सारी वीडियो यूट्यूब पर भी मिल जाएंगी और मैं भी आपको नेक्स्ट वीडियो बना दूंगा कि आखिर आपको यहाँ पर अपनी पोस्ट किस तरीके से लिखना है, कितनी आपको यहाँ पर इमेजेस ऐड करनी है, लिंक किस तरीके से ऐड करना है। तो हालांकि ये सब कुछ आपको बता ही देता है। मैंने यहाँ पर लिखा है जो गूगल पे है वो बंद होने वाला है इंडिया में भी, क्योंकि अमेरिका में तो बंद हो ही चुका है, बैन लग चुका है इस पर, और कुछ सर्विसेज अभी यहाँ पर चालू हैं अमेरिका में भी, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने यहाँ पर उसी से ही रिलेटेड एक यहाँ पर आर्टिकल लिखा है। तो ये हमारा सबटाइटल्स हो गया, सॉरी यहाँ पर टाइटल हो गया ये आपका, जैसे कि जो यूट्यूब की वीडियो का टाइटल होता है वो यहाँ पर हो गया टाइटल, ठीक है हमारा। उसके बाद में आपको यहाँ पर टाइप में जाना है और टाइप में आप लिख सकते हैं जो भी आप लिखना चाहते हैं। तो पहली बात तो यहाँ पर आपको अच्छी तरीके से लिखना है कि जो सब टाइटल्स है, ठीक है, और सॉरी सबटाइटल्स की जगह वो टाइटल बोला जाता है, ठीक है। तो वो टाइटल ही है और वो ही आपको यहाँ पर लिखना है। आप यहाँ पर गूगल पर भी सर्च कर सकते हैं, जैसे कि क्या-क्या सर्च हो रहा है और किस चीज़ से रिलेटेड ज़्यादा सर्च हो किए जा रहे हैं गूगल पर क्या, ठीक है। तो वो चीज़ आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। जैसे कि सिंगापुर और अमेरिका में है गूगल पे यहाँ पर बंद हो जा हो चुका है और जो पैसे को लेकर है, जो उनके लोगों का पैसा है वो अपने bank account में ले सकते हैं। इसी प्रकार जो आने वाले समय में भारत में भी बंद कर दिया जाएगा गूगल पे, ठीक है। तो अभी तक तो गूगल पे है वो भारत में बंद नहीं है क्योंकि अभी चालू है, ठीक है, पर आने वाले समय में बहुत जल्द बंद कर दिया जाएगा। तो उसी से ही रिलेटेड यहाँ पर ये टाइटल और मैं यहाँ पर दे रहा हूँ, तो मैं यहाँ पेस्ट कर देता हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने कुछ इस तरीके से यहाँ पर लिखा है स्टेप बाय स्टेप, ठीक है। यहाँ पर मैं कुछ हेडिंग बना देता हूँ, ठीक है। तो चलिए मैं इसे यहाँ पर सिंपली क्लिक करूँगा और सिलेक्ट कर लेता हूँ गूगल वॉलेट, ठीक है। इसी के साथ में company या फिर किस चीज़ पे फोकस कर रही है, तो जो चीज़ आपका मेन टाइटल है, ठीक है, वो आप यहाँ पर हाईलाइट कर देंगे उससे, ठीक है। तो चलिए मैं इतना यहाँ पर हाईलाइट कर देता हूँ कि दूर से लोगों को दिखने लगे, ठीक है। इसी के साथ में आप ऊपर सिंपली क्लिक करके ये भी चेक कर सकते हैं कि आखिर लैपटॉप पर किस तरीके से दिखेगा ये आर्टिकल और कंप्यूटर पर किस तरीके से दिखेगा, ठीक है। तो मैं इसे जगह जगह जो जो मेन पॉइंट है मैं यहाँ पर ही नहीं कर देता हूँ।
उसके बाद में आप यहाँ पर सिंपली क्लिक करके और अपनी यहाँ पर फ़ोटो भी अपलोड कर देंगे, क्योंकि जो आर्टिकल है वो आपका सिंपल दिखाई दे रहा है। तो इसके अंदर आपको गूगल पे से रिलेटेड आपको यहाँ पर पोस्ट यहाँ पर कर देना है फ़ोटो दो चार, ठीक है। तो जैसे कि मैंने गूगल पे से रिलेटेड यहाँ पर कर दी है। उसके बाद में आपको यहाँ पर नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे या फिर आप इसे कस्टमाइज भी कर सकते हैं अपने हिसाब से, ठीक है। देखिए सोलह पॉइंट दस है, ठीक है, या फिर आप यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। तो फ़िलहाल तो मैं इसे ऐसे ही रहने देता हूँ, ठीक है। और उसके बाद में टू पॉइंट या थ्री पॉइंट टू इसे आप रख सकते हैं, ठीक है। तो मैं इसे ऐसे ही रहने देता हूँ। उसके बाद में हम यहाँ पर दूसरी पोस्ट यहाँ पर अपलोड करेंगे। अब पोस्ट किस तरीके से करना है, जैसे कि यहाँ पर आप जाएंगे और अपने सर्कल को वहाँ पर लेके जाएंगे तो वहाँ पर आपको एक प्लस का आइकन देखने को मिलेगा इस तरीके से, ठीक है। देख सकते हैं प्लस का आइकन आ गया। इस पर हम सिंपली क्लिक करेंगे। आप यहाँ पर इमेजेस, हेडिंग, लिस्ट और आप यहाँ पर सारे काम कर सकते हैं जो कि आप blogging में नहीं कर सकते थे, ठीक है। तो जो कि वर्डप्रेस के थ्रू आने का यही एक फ़ायदा होता है। तो चलिए मैं इस पर सिंपली क्लिक करता हूँ, गैलरी पर जाता हूँ, ठीक है, या फिर आप यहाँ पर इमेजेस पर भी जा सकते हैं, ठीक है। इमेजेस पर जाने के बाद यहाँ पर आप अपलोड करेंगे, गैलरी में जाएंगे तो जो आपने पोस्ट यहाँ पर वेबसाइट पर अपलोड कर रखी होंगी वो होंगी, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर कर दी है, जो कि मैंने एक पोस्ट यहाँ पर अपलोड कर दी है, यानी कि फ़ोटो एक अपलोड कर दी है, ठीक है। उसके बाद में आप यहाँ पर इसे किस साइज़ में रखना चाहते हैं वो आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं। और अगर आप यहाँ पर क्रॉप करना चाहते हैं तो आप इसे क्रॉप भी कर सकते हैं जूम करके, ठीक है। उसके हिसाब से ये कट हो जाएगा इसमें, ठीक है। इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे पोस्ट के ऊपर, अगर आपको कुछ भी लिखना है तो आप बहुत ही आराम से यहाँ पर लिख सकते हैं। उसके बाद में आपको यहाँ पर मैं लिख देता हूँ गूगल पे निलंबित, ठीक है। जो गूगल पे है वो यहाँ पर निलंबित यानी कि बंद होने वाला है, तो उसी से ही रिलेटेड है। तो मैं इमेज पे सिर्फ मैंने यही लिख दिया है, ठीक है। उसके बाद में हम यहाँ पर देख सकते हैं जैसे कि हमारा फ़ोटो भी हो गया, यानी कि और ये बोल लिया है एस ई ओ के लिए आपको यहाँ पर कीवर्ड पे ज़्यादा फोकस करना होगा, ठीक है। तो मैं सिर्फ आपको पहली बार यहाँ पर लिख के दिखा रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद में आपको यहाँ पर जाना है गूगल और पब्लिक सर्च, ठीक है। इस पर हम सिंपली पहले यहाँ पर क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद में एक्चुअली में होता क्या है, अगर आप अपने यहाँ पर इसे रैंक कराना चाहते हैं तो आपको इस पर जाना है और आपको यहाँ पर अपना ईमेल से या फिर आपको यहाँ पर लॉगिन कर लेना है अपने यूआरएल के थ्रू, ठीक है, यानी कि जो आपने डोमेन नेम ले रखा है उसके थ्रू।
तो चलिए हमने यहाँ पर डाल दिया है और वही सारी चीज़ें हैं, जैसे कि अपना नेम डालेंगे, लोकेशन डालेंगे, अपनी लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद में आपको यहाँ पर ऐड पर सिंपली क्लिक कर देना है। पर इसके लिए आपको न्यूज़ वाले उसमें भेजने के लिए आपको कम से कम छः पोस्ट आपको डेली यहाँ पर अपलोड करने होंगे, ठीक है, तब कहीं जा पाएगा, ठीक है। तो इसे आपको अभी ऐसे ही रहने देना है। तो मैं भी इसे ऐसे ही रहने देता हूँ, क्योंकि ये नहीं है कि अगर आपने आज यहाँ पर पोस्ट अपलोड कर दी और दो दिन तक कोई पता ही नहीं है, ठीक है, तो ऐसा यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं चलने वाला है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर मैं इसे अभी ऐसे ही रहने देता हूँ, ठीक है। उसके बाद में हम इसे यहाँ पर कट कर देते हैं। और यही पहली बात तो अगर आप पोस्ट को रोज़ डेली अपलोड करेंगे तो आपको बहुत सारे ऑप्शन इसके अंदर मिलने शुरू हो जाते हैं, ठीक है। एक आता है जैसे कि गूगल की कंपनी की तरफ से आता है, वहाँ पर टिक लगा हुआ, तो वो भी आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। तो फ़िलहाल तो अभी तो आपको यहाँ पर बैक आ जाना है, ठीक है। चलिए मैं यहाँ पर सिंपली बैक आ जाता हूँ, होस्टिंग ही वेबसाइट पर आ जाता हूँ। ये हमारा ब्लॉग है और उसके बाद में आपको कीवर्ड पर ज़्यादा फोकस करना है, क्योंकि जगह जगह आपको जो टाइटल है वही आपको यहाँ पर डालना है, ठीक है। पब्लिश कर सकते हैं और यहाँ पर आप कीवर्ड, मैंने यहाँ पर एक ही एक आध ही कीवर्ड डाला था, ठीक है। और जो आपका पोस्ट है कुछ इस तरीके से यहाँ पर अपलोड हो चुका है। सिर्फ मैंने आपको एक अपलोड करके दिखाया है, ठीक है। और आप अच्छी तरीके से यहाँ पर करेंगे तो बहुत ही आराम से यहाँ पर अच्छे अच्छे पोस्ट यहाँ पर अपलोड करेंगे। उसके बाद में आपकी वेबसाइट पर कोई आता है तो आप सर्च भी कर सकते हैं, यानी कि आपकी वेबसाइट पर कोई आता है तो वो सर्च करके भी देख सकता है कि आखिर कौन-कौन से पोस्ट हैं और उससे उस पोस्ट की ज़रूरत होगी तो वो यहाँ पर पढ़ लेगा। उसके बाद में आपको यहाँ पर मैं यहाँ से इसे सिंपली बैक कर देता हूँ। जो हमारी वेबसाइट है वो बनके तैयार हो चुकी है और उसके बाद में हम डैशबोर्ड पे सिंपली क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद में आप यहाँ से सारी चीज़ों को कस्टमाइज़ कर सकते हैं, ठीक है। पोस्ट आप यहाँ पर पेजेस और कमेंट्स और स्टोरी, जो कि आप सारी चीज़ें यहाँ पर कर ही सकते हैं, ठीक है, जो कि आपको ये सारे ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं। अगली वीडियो से मैं इन सारे ऑप्शंस के बारे में आपको बताऊंगा और किस तरीके से आपको अपना जो वेबसाइट है मोनेटाइजेशन करवाना है गूगल एडसेंस के थ्रू, वो भी मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए अब जान लेते हैं कि हमारी जो वेबसाइट बन के रेडी हो गई, सब काम तैयार हो गए। अब इस वेबसाइट को हम पहली बार लॉगिन किस तरीके से करेंगे, ठीक है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि हमें लॉगिन करने का पता ही नहीं होता है, ठीक है। तो इसकी भी एक थोड़ी सी ट्रिक है और वो किस तरीके से करना है, आपकी आपका जो डू नेम है, ठीक है, या फिर आप अपनी ईमेल आईडी के थ्रू और जो पासवर्ड डालकर आप लॉगिन कर सकते हैं, या फिर आपको अपना डू नेम डालना है और उसके बाद में जो आपने पासवर्ड बनाया था वो आपको डालना है। तभी मैंने आपसे कहा था कि आपको पासवर्ड और अपने डू नेम को यहाँ पर लिख लेना है, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पर सिंपली न्यू पेज में जाता हूँ और उसके बाद में मैं सिंपली टाइप करता हूँ, ठीक है।
तो मैं यहाँ पर जाऊँगा new टाइप में और उसके बाद में करूँगा। इसी के साथ में अगर आप यहाँ पर अपने देखना चाहें तो इसे भी देख भी सकते हैं, जैसे कि जो आपने आर्टिकल लिखा है। तो सबसे पहले मैं आपको आर्टिकल की तरफ ले चलता हूँ और उसके बाद में हम अगले बात करेंगे।
लगा दो। लग जाए। हम खींच लेंगे और नीचे थोड़ा।
तो जो आर्टिकल है वो हमारा ये है और यहीं से ही हम इसे कस्टमाइज भी कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि आने वाले आने वाले समय में इन्हें आपको अपडेट भी कर, करना होगा, ठीक है, तभी जो आपकी वेबसाइट है, जो भी आपके ब्लॉग हैं, तभी आपके रैंक कर पाएंगे, ठीक है। तो इस चीज़ के बारे में बता दिया क्योंकि ये बताना बहुत ज़रूरी था। अगर आप इसे अपडेट नहीं करते हैं, चेंजेस कर करते रहिएगा हल्के हल्के, ठीक है। और आपका कमेंट सेक्शन भी आ चुका है, सब कुछ आपका ठीक ही है, ठीक है। तो उसके बाद में हम क्या करेंगे यहाँ से,
किसी बच्चे ने ये मछली मेरे जाले में अटकाई है।
तो चलिए सब कुछ ठीक ही है। और उसके बाद में हम जाएंगे new टाइप में। new टाइप में अपनी वेबसाइट का जैसे कि Shankar blog dot com slash admi, ठीक है, इस तरीके से लिखकर हम सर्च करेंगे, हमारे सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा। अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड डालकर हम यहाँ पर लॉगिन कर जाएंगे, ठीक है, या फिर अपनी वेबसाइट का यूआरएल भी वहाँ पर डाल सकते थे, यानी कि Shankar blog dot com slash admi लिखकर, ठीक है, और उसके बाद में पासवर्ड डालते तब भी आपकी जो वेबसाइट है वो खुल जाती। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ सारी चीज़ें आप सीख गए होंगे कि आखिर वेबसाइट को किस तरीके से बनाना है, किस तरीके से कस्टमाइज़ करना है। कुछ चीज़ें हैं जैसे कि लोगो और कई सारी चीज़ें, वो मैं आपको बताऊंगा अगली वीडियोस में, या फिर आप मुझे कमेंट भी कर सकते हैं कि आखिर आपको क्या चीज़ यहाँ पर समझ में नहीं आ रही है, तो उसी चीज़ से रिलेटेड आपको बहुत जल्द वीडियो मिल जाएगी। और फिर भी आपके मन में कोई भी सवाल है या कोई भी कन्फ्यूजन है तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में।